Hi Everyone, Welcome back to my channel तो आज देखिए मैं आप लोगे लिए फिर से एक नई सी इंट्रेस्टिंग स्टोरी लेकर आई हूँ और इस स्टोरी का टाइटल है रैबिट एंड फ्रॉग यानि खरगोश और मेंडग तो आज ये स्टार्ट करते हैं डीट करना वन डे यानि एक दिन आल दा रैबिट सारे रैबिट सेट यानि बैठे थे फोर अ मीटिंग के लिए बैठे थे मीटिंग का मतलब होता है बैठक होना बैठक या बैठक बोल सकते हैं ये किस चीज़ की पंचायत इस तरह से बोल सकते हैं तो मीटिंग के लिए बैठे हुए थे, in the forest, जंगल में, in the forest जंगल में बैठे थे, the leader said, यानि खरगोष में जो leader था, सबसे बड़ा जो था, उस ने कहा, leader ने कहा, brothers, भायों, we have no friends, in this forest, यानि we have no, हमारे पास नहीं है, friends, को, दोस्त नहीं है, हमारे पास कोई भी दोस्त नहीं है, in this forest, यानि इस जंगल में, इस जंगल में हमारे पास कोई दोस्त नहीं है, everyone thinks, सभी सोचते हैं, of us, हमें सोचते हैं, as, worthless, worthless का मतलब होता है, नाकारा या बेकार तो सभी जो है हमें नाकारा या बेकार समझते हैं and tends to kill us tends का मतलब होता है आदत या फितरत ये कुछ भी बोल सकते हैं जैसे कि जंगल में रहने वाले सारे जानवरों की ये फितरत है आदत है कि वो अपने से छोटे जानवर को खा लेते हैं मार डालते हैं तो इसी वज़े से जो है, यहां बोले जा रहा है, tends to kill us, और हमें जो है, मार डालते हैं, हमें मारने पर तुल जाते हैं, इस तरह से बोल सकते हैं, we cannot bear, bear का मतलब होता है, सहना, हम लोग नहीं सह सकते, the, the insult anymore, यानि और जादा, और जादा, anymore का मतलब होता है, और जादा insult, या let us all go, तो, so, यानि तो, let, यानि चलो, चलो हम सब चलते हैं, and kill ourselves, और kill का, kill, यानि मार डालते हैं, ourselves, खुद को, खुद को मार डालते हैं, by, drowning, ड्रोनिंग का मतलब होता है, डूबना, by drowning, in the river, यानि दरिया में डूब कर, अपने आपको, मार डालते हैं, अपने आपको, ख and moved toward the river, और move हो गए, move हो गए, यानि उस तरफ मुड़ गए, या चले गए, toward की तरफ, the river, यानि दरिया की तरफ, move हो गए, दरिया की तरफ, चले गए, तो ये next paragraph हैं, when they were about to jump into the river, यानि जब वो कुदने वाले थे, about to jump का मतलब होता है, कुदने वाले थे, into the river, यानि दरिया में जब कुदने वाले थे, दरिया में, जब जब वो कुदने वाले थे, two baby frogs, frogs saw them, यानि दो छोटे मेंड़क ने उन्हें देखा, and in fear, in fear, यानि fear का मतलब होता है, डर या खौफ, यानि खौफ में दे, यानि खौफ में वो hopped, hoped, यानि कूद गए, चलांग लगा दिया, उन्हेंने इस तरह से बोल सकते है, jump मतलब भी कूदना होता है, और hope का मतलब भी कूदना होता है, यानि उन्होंने चलांग लगाई, out of the river, out of the river, यानि दरिया के बाहर, दरिया के बाहर चलांग लगाई, when the leader saw this, यानि जब leader ने ये देखा, क्या देखा, कि दो मेंडग जो है, डर से बाहर निकल गए, क्योंकि वो कूदने वाले थे दरिया में, तो ये देखकर जो है, छोटे जो मेंडग थे, वो डर से बाहर आ गए, तो ये चीज़ जो है, लीडर ने, यानि जो खरगोश के जो लीडर ने, उसने देखा, he changed, his mind, यानि उसने अपने, अपनी सोच को बदल दिया, change कर दिया, अपने सोच को बदल दिया, he said, उसने कहा, to his friend, यानि अपने दोस्तों को कहा, wait, रुको, having heard our conversation, conversation, conversation का मतलब होता है, बातचीत, और heard का मतलब होता है, सुनना, यानि हमारी बातचीत सुनकर, the little frogs jumped out of the river, यानि हमारी बातचीत सुनकर, छोटे जो मेंड़क थे, वो कूद गए, दरिया के बाहर कूद गए, it means, यानि इसका मतलब that, के, इसका मतलब के, we are not worthless, यानि हम लोग बेकार नहीं है, we have some value on the earth, यानि हम लोग भी कुछ, सम मतलब कुछ, हम लोग भी कुछ value रखते हैं, value, हमारी भी कुछ value है, कुछ एहमियत है on the earth यानि इस दुनिया में हमारी भी कुछ value है कुछ एहमियत है So, why? क्यों? तो क्यों should we destroy our valuable lives? यानि क्यों हम destroy मतलब बरबात करना valuable यानि कीमती lives यानि जिंदगी क्यों अपनी कीमती जिंदगी बरबात करें destroy करें यानि क्यों बरबात करें अपनी कीमती जिंदगी यानि जो leader है वो अपने दोस्तों में कह रहा है कि हम अपनी कीमती जिंदगी क्यों बरबात करें कि हमें करना चाहिए अपनी जिंदगी बरबात करनी चाहिए शूट का मतलब होता है शूट का मतलब होता है चाहिए जिसे कि वो पूछ रहा है अपने दोस्ते कि हमें अपनी जिंदगी बरबात करने चाहिए तो क्यों हम अपने जिंदगी बरबात करने चाहिए इस तरह से आप बोल सकते हैं तो I think कि अप लोगों को यह स्टोरी समझ में आ चुकी होगी स्टोरी का मुरल देखिए Never consider yourself worthless यानि खुद को कभी भी बेकार मत समझना Never मतलब कभी भी, Consider का मतलब होता है विचार करना या गोर करना Yourself यानि अपने आपको yourself यानि अपने आपको worthless यानि बेकार खुद को बेकार मत समझना यानि विचार अपने बारे में ये विचार मत करना कि तुम बेकार हो तो I think कि आप लोगों को और इस story का देखिए इस तरह से इसकी तस्वीर है गोश में सच जो ये लीडर है और उसने इन छोटे छोटे जो है मनमेंडग को देखा कि वो दर्या से कूद गए दर्या के बाहर आ गए डर से उनके डर से इसले जो है ये खुद को इन्होंने बेकार नहीं समझा खुद को क्योंकि इनकी भी कुछ वैलू है इनसे जो है इनसे छोटे जानवर जो है डरते हैं तो आप लोगों को ये story पसंद आई हो अगर पसंद आई है तो प्लीज लाइक कर दीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा